Welcome to my channel making homes. आज मैं आपको ड्राई फ्रूट्स का एक बेहद healthy recipe dry fruits delight बनाना सिखाऊँगी, जिसके इंग्रेडिएंट्स हैं काला खजूर एक कप, बादाम एक कप, काजू एक कप और बिना नमक के पिस्ते एक कप। फ्रूट्स को हम मिक्सी में डालकर पाउडर बनाएँगे, नहीं तो ऐसा ड्राई फ्रूट कटर आता है जिसमें मैं उनको छोटे-छोटे काट रही हूँ और पतले-पतले ड्राई फ्रूट्स कट जाते हैं। इसमें हम लोग बादाम, काजू और पिस्ता को हमें इस तरह काटना है जैसा मैंने काट के रखा है, नहीं तो आप पाउडर भी कर सकते हैं। और जो बचा हुआ है हमारा खजूर को, ये बहुत ही सॉफ्ट रहता है तो हम लोग इसका सीड्स आसानी से हम लोग निकाल सकते हैं। देखिए मैं बहुत ही आसानी से ये निकाल रही हूँ सीड्स। इस तरह हमें सारे सीड्स निकाल देने हैं और पूरे सीड्स निकालने के बाद हम लोग इसको एक आटे की तरह इसको गोल बना सकते हैं। आप, आप देख रहे हो इतना सॉफ्ट डो की तरह ये बन चुका है। ये अब हमारा बाहर का जो परत है हमारे dry fruits delight का वो तैयार है। अभी हम लोग ड्राई फ्रूट्स को घी में थोड़ा सा तलेंगे। हमारे आलमंड, पिस्ता और काजू को हम लोग तलेंगे, क्योंकि ये ज़्यादातर एसी में रहते हैं मॉल्स में वगैरह, और फिर घर में भी हम लोग इनको फ्रिज में रखते हैं। तो अभी हम लोगों ने ऐसे ही मिठाई बनाया और बाहर रखा तो इसमें थोड़ा सा स्मेल आने का चांसेस रहता है और ये घी में फ्राई करने से इस एक क्रंची टेक्सचर भी इसको आता है, इसीलिए मैं इसको घी में अच्छे से रोस्ट कर रही हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि ऑल, ये ऑलमोस्ट रोस्ट हो चुके हैं, कलर इनका चेंज हो रहा है। अभी हम लोग इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और इनको हम लोग ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अभी ये ठंडा हो चुका है। अभी मैं इसमें dry fruits delight बना के दिखाऊंगी। अभी मैंने ये खजूर का जो हम लोगों ने डो बना के रखा था उसमें से थोड़ा सा डो खजूर का लिया है और उसको हम लोग कोई भी शेप दे सकते हैं। अभी मैं ये पहले बना रही हूँ dry fruits रोल। इसको हम लोग थोड़ा सा ऐसा खींच के रेक्टेंगल शेप देंगे। इस रेक्टेंगल शेप में मैं इसको अच्छे से इसको ड्राई फ्रूट्स भर रही हूँ इसमें। आप देख सकते हो ड्राई फ्रूट्स भर के मैं इसको रोल कर रही हूँ। इस रोल को अच्छे से हम लोग पैक करेंगे और ताकि ये ओपन ना हो। और इसको मैंने पहले से ही काजू पाउडर बना के रखा है, कैशू जो है हमारा पाउडर बना के रखा है, इसमें मैं रोल करूँगी ताकि ये बाहर से अच्छा दिखे। और जो एक्स्ट्रा जो पाउडर लगा है कैशू का, वो हम लोग निकाल लेंगे ताकि वो जो ब्लैक कलर भी और फिर काजू का कलर, दोनों का कलर दिखे। अभी मैं नेक्स्ट बना रही हूँ लड्डू। इसको लड्डू का शेप देकर हम लोग इसमें अच्छे से ड्राई फ्रूट्स भरेंगे। भर के इसको हम लोग पैक करेंगे। पैक करेंगे और उसके बाद लड्डू जैसे बनाते हैं वैसे हम लोग बनाएंगे, क्योंकि ये खजूर जो है बहुत ही अच्छा उसका डो बना है तो आराम से लड्डू बन जाते हैं और अंदर घी भी है, तो आप देख सकते हो ये लड्डू बन गया। अभी मैं बना रही हूँ मोदक। मोदक को जैसा हम लोग पारा बनाते हैं उसका, उस तरह मोदक के स्टाइल में हम लोग इसको थोड़ा बड़ा कटोरी बनाएंगे इसमें, और उसके अंदर मैं अभी स्टफिंग भरती हूँ। स्टफिंग होगा हमारा ये ड्राई फ्रूट्स का। अभी मैं वो मोदक का शेप उसको देती हूँ। ये मैंने पांच उसका ये बनाया है और हम लोग इसको सील करेंगे और उसको अच्छे से हम लोग शेप कर देंगे, मोदक का शेप। आप गणपति जी को ये ड्राई फ्रूट्स का भी नैवेद्य चढ़ा सकते हो, हेल्दी भी है। अभी मैं बनाऊंगी बच्चों का फेवरेट चॉकलेट। इसको हम लोग टॉफ़ी शेप देंगे। ये देखिए मैंने छोटा रेक्टेंगुलर बनाया है। बीचों बीच हम लोग ऐसा ड्राई फ्रूट्स रखेंगे और दोनों साइड से हम लोग इसको सील करेंगे। काजू रोल बनाते समय मैंने रोल किया था, अभी मैं सील कर रही हूँ।
ऐसे चारों बाजुओं से हम लोग सील करेंगे। तो ऐसे टॉफ़ियाँ खाएँगे तो बच्चे भी खुश और उनकी मम्मियाँ भी खुश। अभी मैं आपको काजू रोल काट के दिखा रही हूँ। ये देखिए, अंदर कितना अच्छा स्टफिंग हुआ है। अगर आपको ये मेरा रेसिपी पसंद आया है तो बनाइए, खाइए, दोस्तों को भी खिलाइए। हेल्दी का हेल्दी, टेस्टी का टेस्टी। और सब्सक्राइब करना मत भूलिए मेरा channel making homes. Thank you for watching.